नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ Samsung Galaxy M31s mobile में आप यहाँ पे स्मार्ट साइड बार जो इस टाइप से आ जाता है, इसको आप यहाँ पे कैसे एक्टिवेट कर सकते हैं और इसको कैसे ऑफ कर सकते हैं, तो फुल सेटिंग के बारे में आपको बताने वाली हूँ। तो ये जो स्मार्ट साइड बार है इसको सेट करने के लिए आप यहाँ पे जब स्क्रॉल करके सेटिंग पे जाते हैं तो यहाँ पे आप स्क्रॉल करेंगे तो आपको डिस्प्ले का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। आप इस पर क्लिक कर लेंगे और इसके बाद यहाँ पे आप स्क्रॉल करेंगे और ये जो एच पैनल है ना, इसे मैंने ऑन कर रखा है। बाई चांस मैं इसे ऑफ़ कर देती हूँ, आप देख सकते हैं स्मार्ट साइड बार यहाँ से गायब हो चुका है। ऑन कर दूँगी तो यहाँ पे ये आ जाता है स्मार्ट साइड बार, आप देख सकते हैं ये रहा इस टाइप से, ठीक है। और इसकी सेटिंग करनी है, अगर इसमें एप्लीकेशन वगैरह ऐड करना है तो एच पैनल पे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे पैनल पे जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको क्या चाहिए, आपके एप्लीकेशन चाहिए या फिर कुछ पीपल्स चाहिए जिनके कॉन्टैक्ट आ जाते हैं, डायरेक्ट आप वहाँ से कांटेक्ट कर सकते हैं उनको, या फिर स्मार्ट सेलेक्ट करना है, क्या क्या चीज़ आप यहाँ पे ऐड करना चाहते हैं, जैसे गिफ़ी, स्क्रीन पिनिंग और वगैरह वगैरह। और यहाँ पे ये चीज़ें भी ऐड हो जाती हैं, टास्क आपके और वेदर और टूल्स वगैरह। तो यहाँ पे आप देख लेंगे कि स्मार्ट पेन यहाँ पे स्मार्ट साइड बार में आपको क्या चीज़ ऐड करनी है, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे ऐप कर दिया है इस, और यहाँ पे पीपल कर दिया है और इसके बाद बैक कर दूँगी। इतना करने के बाद यहाँ पे हैंडल पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप यहाँ से कलर चेंज कर सकते हैं इसका। आप देख सकते हैं ये ब्लू कलर में आ गया है, तो अभी मैंने इसको ब्लैक कर रखा था, आप यहाँ पे वाइट भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे इसका जो कलर है वो चेंज होगा, ठीक है। यहाँ से आप कस्टमाइज़ कर सकते हैं अपने हिसाब से और डन पे क्लिक कर देंगे तो इस टाइप से ये कलर भी चेंज हो जाता है। और पोजीशन क्या रखनी है आपकी, राइट में या फिर लेफ़्ट में। कुछ लोग लेफ़्ट ही होते हैं तो यहाँ पे लेफ़्ट से पसंद करते हैं, तो यहाँ से आपका लेफ़्ट में आ जाता है ये आपका, ठीक है। और यहाँ पे अभी तो मैं राइट में रख दूँगी। और यहाँ पे साइज़ इसका कितना करना है, तो साइज़ यहाँ से आप इसको इंक्रीज़ कर सकते हैं, डिक्रीज़ कर सकते हैं। और ट्रांसपेरेंसी यानी कि जो इसको डार्क में करना है, डार्क येलो या फिर थोड़ा सा लाइट करना है और लाइट करना है, तो इस टाइप से आप इसका ट्रांसपेरेंसी चेंज कर सकते हैं। तो फ़िलहाल के लिए मैं इसको वाइट में कर दूँगी, थोड़ा सा ये वाइट में सही लगता है, या फिर आप यहाँ पे ब्लैक कर सकते हैं और ट्रांसपेरेंसी इसकी इंक्रीज़ कर देंगे, ठीक है। और इसके बाद बैक कर देंगे। और इसके बाद यहाँ पे आपको अबाउट मिल जाता है इसके बारे में, और यहाँ पे इतना छोड़ देंगे ऑन करके। और इसके बाद जब यहाँ पे आप इस तरह से क्लिक करते हैं तो आप देख सकते हैं यहाँ पे ये चीज़ें आ गई है। और यहाँ पे मैं पेन के निशान पे जाऊँगी और यहाँ पे मैं चीज़ें अपने हिसाब से ऐड कर लूँगी कि मेरे को क्या क्या चीज़ें इसमें ऐड करनी है। तो इसको मल्टी विंडो भी बोलते हैं। तो मैं यूट्यूब हटा देती हूँ, जीमेल हटा देती हूँ, इसमें मैं फ़ाइल मैनेजर ऐड कर लूँगी, फ्री फायर ऐड कर लूँगी और इसके बाद यहाँ पे अपनी गैलरी ऐड कर लूँगी, ठीक है। ये दोनों तीनों चीज़ें मैंने यहाँ पे ऐड कर ली है। और यहाँ पे आप जाएंगे तो यहाँ पे टच एंड होल्ड कर सकते हैं या फिर टैप कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं इसको छोड़ दूँगी और इसके बाद बैक कर दूँगी।
तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इस टाइप से जब आप करते हैं तो यहाँ पे आपकी ये चीज़ें आ जाती है। और इस पे जाने के बाद यहाँ पे और भी आप पूरा फुल स्क्रीन में करके ऐड कर सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे आपकी सेटिंग आ जाती है, तो सेटिंग में से यहाँ पे आप इस टाइप से पीपल्स भी ऐड कर लेंगे, अलाउ कर देंगे। तो यहाँ पे मैं एक कॉन्टैक्ट ऐड कर लूँगी और यहाँ पे कर लिया है मैंने, इसके बाद बैक कर दूँगी। और यहाँ पे जब ऐसे करूँगी तो यहाँ पे आप देख सकते हैं स्क्रॉल किया ऐसे करके, तो यहाँ पे कॉन्टैक्ट वाला आ गया सेक्शन। तो इस टाइप से आप यहाँ पे एडिट कर सकते हैं। तो I hope guys ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। इसी टाइप की और भी इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए चैनल पर विजिट करते रहिएगा। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।